Hi Guys, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का हमारे ACCA channel पे। और आज हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आपका ACCA का रिज़ल्ट आया है और आप क्लियर नहीं कर पाए हैं तो आपको क्या करना है। जिन बच्चों ने क्लियर कर लिया है उनसे हम डेफिनेटली बातचीत करेंगे, और जो बच्चे क्लियर नहीं कर पाए हैं, चाहे वो हमारे स्टूडेंट हैं या नहीं हैं, हम सबसे जो है एक बार बातचीत करना चाहेंगे। और एक ये वीडियो है और साथ-साथ में और बहुत सारी चीज़ें और हैं जो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप लोग जो है हमारे साथ कनेक्ट कर सकते हैं, राइट। सो अगर आपका ACCA का रिजल्ट सही नहीं आया, आप क्लियर नहीं कर पाए, फेल थोड़ा सा टफ वर्ड हो जाता है, आप ऐसा समझिए अगर आप क्लियर नहीं कर पाए इस बार, तो आप लोगों ने क्या करना है उस पर डिस्कशन है। इससे पहले मैं आगे बढ़ूँ, आपको बता दूं कि ACCA के लिए हम लोग सब्जेक्ट वाइज क्लासेस भी आपके लिए, सब्जेक्ट वाइज क्लासेस भी आप लोगों के लिए लॉन्च कर चुके हैं और आपको काफ़ी अफोर्डेबल क्लासेस वो Learn91.com पे मिल जाएंगी। काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस पे वो आपको Learn91.com पे मिल जाएंगी, राइट। सो मैं स्टार्ट करूँ इससे पहले आप लोगों को बोलूँगा कि भाई प्लीज़ बैठिए और इस वीडियो के नोट्स बनाइएगा, प्लीज़ लिखिएगा, क्योंकि आप अगर इसको हल्के में लेंगे तो मैं मान लूँगा कि भैया देखो बात ऐसी है कि आप लोग जो है वो चाहते ही नहीं भैया अपने आप करियर को लेकर जो आप सीरियस ही नहीं है। तो प्लीज़ इस वीडियो को बिल्कुल भी हल्के में ना लें। आप लोग क्या करें, आप लोग इसके प्रॉपर नोट्स बनाएं बैठ के, एज if कोई सब्जेक्ट जो है आपको पढ़ाया जा रहा है, राइट। क्योंकि जब आप नोट्स बनाएंगे तो मुझे लगता है कि आप लोग जो है बहुत अच्छे से इस वीडियो का फ़ायदा उठा पाएंगे, राइट। और इस वीडियो का सबसे पहला काम मैं आपको सौंप रहा हूँ और मुझे उम्मीद है कि आप लोग वो काम ज़रूर करेंगे। वो काम क्या है? वो काम ये है कि अब आपने बैठना है और आपकी जो भी फीलिंग्स हैं, जो भी प्रोबेबल रीजंस हैं फेलियर के, जो आपको लगता है जिसकी वजह से आप फेल हुए, वो लिखिए, वो लिखिए प्लीज़। अगर आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो मैं आपको बताऊंगा इस पूरी वीडियो में कि क्या मेजर रीजंस होते हैं जिसकी वजह से ACCA स्टूडेंट जो है वो क्लियर नहीं कर पाते हैं। वो मेजर रीजंस जो है मैं आप लोगों को बताऊंगा, बिल्कुल चिंता मत कीजिए। लेकिन आप लोगों को भी अपने पर्सनल रीजंस लिखने पड़ेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है अपने आप को जानना, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आप, आपके अंदर जो चल रहा है उसको जानना। अगर आप वो रीजंस नहीं लिखेंगे, बिलीव मी, कोई फ़ायदा नहीं है, कोई आप, आप ज़िंदगी भर नहीं समझ पाएंगे कि क्या हुआ था आपके साथ, राइट। तो जब भी, मैं तो बोलूँगा जब भी आप सक्सेसफुल होते हैं या जब भी आप कभी फेल होते हैं तो आप ज़रूर लिखिए उसके बारे में बैठ के, उससे आपको काफ़ी इंसाइट्स मिलती है। इवन सक्सेस, सक्सेसफुल होने के बाद भी मैं, मैं आपको एक सिंपल एग्जांपल देता हूँ। अगर मैं स्टॉक मार्केट में कोई अच्छा शेयर पिक कर पाता हूँ तो मैं ज़रूर लिखता हूँ कि मेरी फीलिंग्स उस समय क्या थी, मैंने क्या क्या इस कंपनी के अंदर देखा। और कोई नहीं पिक कर पाता या कोई शेयर मैं नहीं पिक करता या कोई मेरे को लॉस हो जाता है तो मैं ये भी देखता हूँ कि भाई मेरी फीलिंग्स उस समय क्या थी, राइट। सो अपनी फीलिंग्स को ज़रूर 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 लिखिए, ज़रूर जानिए। मैं आपको आने वाली वीडियो बताऊंगा कि मुझे क्या लगता है कि सबसे बड़े-बड़े कारण है, राइट। और इसमें बस आप लोगों ने एक काम करना है और ये है कि भाई बिल्कुल ऑनेस्ट रहें।
बिल्कुल ऑनेस्ट रहें। आप किसी को दिखाइएगा मत वो जो आपने लिखा है, लेकिन अपने साथ बिल्कुल ऑनेस्ट रहें और खुल के लिखें, राइट। और एक बात का जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा अगर आप यहाँ तक पहुँच गए हैं। और अगर यहाँ तक पहुँच गए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ जो ACCA कर रहे हैं उनके साथ शेयर कीजिएगा, क्योंकि ACCA पे गाइडेंस बहुत कम है और हम लोग कोशिश कर रहे हैं आप तक पूरी गाइडेंस पहुँचाने की। अब अपने कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना है, ऑनेस्ट रह के बताइए, क्या आपने अपना बेस्ट दिया था while preparing for the exams? क्या आपने अपने बेस्ट एफर्ट्स किए थे while preparing for the exams? ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। अगर दिया था तो लिखिएगा yes I gave my best, अगर नहीं दिया तो लिख दीजिएगा नो, मेरा बेस्ट अभी मैं नहीं दे पाया था, लेकिन आने वाले समय में ज़रूर कोशिश करूंगा कि मैं अपना बेस्ट दूं, राइट। ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ एक बार फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ACCA, अ, स्टूडेंट्स के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उन लोगों तक हमारी बात जो है वो पहुँच पाए। चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला सवाल जो मैं टेकअप करना चाहता हूँ वो ये कि भैया हम पढ़ाई करें कहाँ से, फ्रॉम वेयर टू स्टडी। तो मैं आपको उसका एक सिंपल तरीका बताता हूँ फ्रॉम वेयर टू स्टडी। आप लोगों ने सबसे पहले क्लासेस ले रखी हैं, वेरी गुड, नहीं ले रखी तो भी बताते हैं कि क्या करना है। अगर आपने क्लासेस ले रखी हैं तो अपनी वीडियोस और क्लासेस से पढ़ाई करिए, आपके टीचर्स को सुनिए, आपके टीचर्स क्या कह रहे हैं। और एक बात, क्लासेस को सिर्फ ऐसा मत सोचिए कि भाई क्लासेस आपको पास करा देंगे, आपको उससे पढ़ना पड़ेगा, आपको उसके साथ समय स्पेंड करना पड़ेगा। ये कोई भाई यूट्यूब पे कैरी मिनाटी या बीबी के वाइन्स की वीडियो नहीं कि आपने देखी, आपने उसे एंजॉय किया और चलो भाई। आपको इन क्लासेस को समझना है, समझने के बाद इन क्लासेस में जो समझाया गया उनकी प्रैक्टिस करनी है। तो प्रॉपरली अपनी वीडियोस को जो भी आपके पास हैं, जो क्लासेस हैं, उनको अच्छे से देखिए और उनसे पढ़िए। उनको पढ़ने के बाद अपने नोट्स कुछ बना सकते हैं, वो नोट्स बनाइए, राइट। और टीचर के नोट्स को रेफर करते रहिए। और इन दोनों के बाद भी एक बात मैं बता दूं आपको, ज़्यादातर बच्चे क्या करते हैं, वो सिर्फ इस पे डिपेंड होकर चले जाते हैं कि वीडियो क्लासेस प्लस टीचर के नोट्स। आपको एक काम और करना है, वो ये है मित्रों कि आपको बुक्स ज़रूर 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 रेफर करनी है। आपके टीचर्स ने आपको ज़रूर बताई होगी कि कौन सी बुक आपने रेफर करनी है। बुक्स आप अपने पास जो भी ऑथेंटिक सोर्स है उससे अरेंज कीजिए और उनसे पढ़िए। टीचर्स क्या करते हैं, टीचर्स उन्हीं बुक्स का शॉर्ट नोट्स में कन्वर्ट कर देते हैं और मज़े की बात है फिर ये भी बोल देते हैं कि अब आपको कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। मैं कभी ऐसा नहीं बोलूँगा, मैं आप लोगों को हमेशा मोटिवेट करूँगा कि प्लीज़ आप लोग अपने टीचर की वीडियोज़ और क्लासेस के बाद भी, एक तो उनके जो नोट्स हैं उनको पढ़ने के बाद भी बुक को एटलीस्ट वन और टू रीडिंग तो ज़रूर दीजिए। पूरी बुक को आपको रीडिंग देनी ही देनी है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अगर आपके टीचर्स ने आपको बिल्कुल अच्छे से पढ़ाया है, टीचर्स के नोट्स अच्छे हैं, तो बुक पढ़ने में आपको बिल्कुल टेंशन नहीं होगी, पक्की बात है, राइट। तो वीडियो क्लासेस, नोट्स, बुक्स। और वीडियो क्लासेस के साथ साथ बस मैं बोलूँगा कि भैया आपने इनको पढ़ते समय भी अपने कुछ नोट्स अगर आप बना पाएँ, वेरी गुड। आप प्रॉपर प्रैक्टिस कीजिए, आप अपने ज़रूर कुछ ना कुछ, मतलब ऐसा नहीं है कि वीडियो चल रही है और आप ऐसे बाबू बन के बैठे हुए हो। वीडियो चल रही है तो आपको उसके साथ एंगेज करना है, आपके सर ने कुछ बोला आप उसके नोट बना लीजिए। वीडियो चल रही है तो आपको उनके साथ एंगेज ऐसे करना है कि उससे रिलेटेड क्वेश्चंस कर लीजिए।
Right. So from where to study में बिल्कुल क्लियर रहिए कि आपको वीडियोस देखनी है, क्लासेस देखनी है, आपको, आपको क्लासेस को प्रॉपर तरीके से देखना है, प्रॉपर तरीके से कवरेज, कवरेज प्रॉपर होनी चाहिए। ये ना हो कि भाई आप पढ़ने की एक्टिंग कर रहे हैं, कवरेज प्रॉपर होनी चाहिए। पढ़ने की एक्टिंग नहीं करनी है, पढ़ाई करनी है। बाबू बन के ऐसे पीछे हाथ बैठ के वीडियो नहीं देखनी है, अपने वीडियोज़ के साथ एंगेज करना है अपने आप को। एंगेज कैसे करेंगे? देखिए मैंने भी बहुत सारे ऑनलाइन कोर्सेज़ किए हैं, मैं आज भी बहुत सारे ऑनलाइन कोर्सेज कर रहा हूँ। मैं कैसे एंगेज करता हूँ अपने आप को? मैं भाई साहब जब भी कोई वीडियो देखता हूँ बैठ के तो मैं उसके नोट्स बनाता हूँ, हैंड रिटन नोट्स बनाता हूँ, राइट। और फिर अगर मुझे और अच्छा लगता है तो मैं उसमें चार्ट्स बनाता हूँ, टेक्स्ट नोट्स बना लेता हूँ, और फिर जाके मैं मानता हूँ कि मेरा कोर्स कंप्लीट हुआ है। सो, ये आपके टीचर के नोट्स हो गए, ये बुक्स की बात हो गई। अब सवाल उठता है अगला कि how to study. How to study में आपको पहले बता ही चुका हूँ, वीडियो नोट्स एंड बुक्स आपने देख ली हैं, इनको बहुत अच्छे से आपने जो है कवर करना है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात वो ये है कि क्वेश्चंस की प्रैक्टिस। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि क्वेश्चंस की प्रैक्टिस। ACCA में मैंने आपको बोला था, मैं इस वीडियो में बताता रहूँगा कि भाई स्टूडेंट्स क्यों फेल होते हैं। सबसे मेजर पार्ट आता है कि वो क्वेश्चंस प्रैक्टिस नहीं करते हैं, राइट। क्वेश्चंस कहाँ से प्रैक्टिस करने हैं भैया? टीचर ने आपको कॉन्सेप्ट डिलीवर कर दिया। ACCA course का मॉडल ही ऐसा है कि टीचर्स आपको कॉन्सेप्ट डिलीवर करेंगे, टीचर्स आपको समझाएंगे, टीचर्स आपको अपने नोट्स दे देंगे, आपने बुक्स कवर करनी है और उसके बाद आपने मैक्सिमम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, मैक्सिमम क्वेश्चंस की, राइट। ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस प्रैक्टिस कीजिए। और वो क्वेश्चन प्रैक्टिस कहाँ से करेंगे वो भी आपको बता देता हूँ। जो भी बुक आपको रेफर की गई है उस बुक से कीजिए। और कई बार बच्चे आते हैं, सर मैंने सर एक बुक कर ली दूसरी कर लूँ। मैं आपको सच बताता हूँ, अगर आपने एक बुक के प्रॉपर जो भी आपको एग्जाम किट मिलती है, जो भी आपके पास क्वेश्चंस आते हैं और ACCA के पास्ट ईयर के क्वेश्चंस जो आपके पास अवेलेबल हैं, अगर आपने वो कर लिए हैं, मोर देन सफिशिएंट है, मोर देन सफिशिएंट एक बुक के। अगर उसके बाद आपको लगता है कि नहीं कि भाई मेरे पास टाइम है, प्लीज़ तब आप करिएगा। अदरवाइज सिर्फ आप एक बुक को प्रॉपरली एक दो बार आप उसके क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लीजिए और इसमें ACCA के पास्ट एग्जाम क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस कर लीजिए। ACCA के पास्ट एग्जाम क्वेश्चंस आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिए। मैं आपको बता रहा हूँ भाई, ACCA exam में बच्चा 99.99% चांस है कि वो फेल इसलिए हुआ है कि भाई उसने पढ़ाई नहीं करी है। ये सुन के आपको बुरा लग सकता है, लेकिन सच्चाई यही है, राइट। एक दो रीज़न और है वो आपके साथ शेयर करूंगा, बट अगर आप ये तीनों चीज़ें कवर कर रहे हैं अपने टीचर की वीडियो नोट्स बुक में जो उन्होंने आपको एग्जांपल्स करा रखे हैं उनको आप ढंग से देख रहे हैं, बाबू बन के नहीं देख रहे हैं, प्रॉपर देख रहे हैं और उसको एंगेज कर रहे हैं। ये वर्ड याद रखिएगा, you have to engage yourself with the videos, with the classes, okay, with the books also. Books पढ़ रहे हैं ऐसे नहीं कि अच्छा पढ़े जा रहे हैं, हाँ, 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 नहीं भाई, मार्क करो, इंपॉर्टेंट बातें लिखो, अपनी कुछ एनोटेशन लिख लो, राइट। उसके बाद क्वेश्चन प्रैक्टिस एंड then आपने काम जो मैंने आपको बोला वो करना है वो ये कि भाई साहब एक बुक के क्वेश्चंस आपने अच्छी तरह से कवर करने हैं। जब एक बुक के क्वेश्चन कवर हो जाए, आपको लगे कि नहीं अब इस बुक में से कुछ भी पूछ लो मैं बता सकता हूँ, तब आप लोग जो है वो सेकंड बुक पर जाएँ, अदरवाइज जाने की कोशिश ना करें। और अब आपको बताता हूँ एक और कारण, एक तो कारण है कि बच्चे पढ़ते नहीं हैं, और एक और कारण बताता हूँ कि बच्चे क्यों नहीं पास होते ACCA में। ज़रा ध्यान से देखिएगा और इस पर हम लोग बहुत काम करने वाले हैं आपके साथ। अभी तक अगर आप वीडियो में बने हुए हैं तो सबसे पहली बात मैं आपको अप्रिशिएट करना चाहूँगा कि आप लोग एक्चुअली में चाहते हैं कुछ चेंज करना अपनी प्रिपरेशन के अंदर। कॉन्ग्रेचुलेशन, आप लोग एक्चुअली में चाहते हैं कि भैया आप लोग पास हों। तो अब आप लोगों ने काम करना है, प्रैक्टिस प्लेटफॉर्म पर ज़रूर जाना है। इससे जितना आप यूज टू हो सकते हो ना उतना यूज टू हो जाओ। What is, what do I mean by use to हो जाओ? आप ये देखो कि भाई आप फॉर एग्जाम्पल आप कोई गेम खेलते हो, शुरू शुरू में वो बड़ी ना ऐसे लगता है कि यार ये क्या हो रहा है यार ये, लेकिन एक दो बार अच्छे से खेले तो फिर आपको लगता है अच्छा अभी मुझे सब कुछ आता है। आप पहली बार कोई मोबाइल पकड़ते हो, जब पहली बार एप्पल का फ़ोन यूज़ करोगे ना आप परेशान हो जाओगे कि यार ये क्या हो रहा है, क्या हो रहा है आईफोन में, अरे अनलॉक कैसे करूँ, अरे ये क्या है, अच्छा इसमें फाइल कैसे ढूंढते हैं, इसमें फोटोज़ कैसे सेंड करते हैं, सब कुछ परेशानी वाली बात, राइट। लेकिन, लेकिन अगर आप दस पंद्रह दिन यूज़ कर लोगे, आप बोलोगे सर मुझे सब आता है, अब मैं सर आंख बंद करके फ़ोन जो है चला सकता हूँ। सेम आपके exams के साथ है, आपको सारे exams आपके डिजिटली हो रहे हैं, यानी कि आपको कीबोर्ड से टाइप करके exams देने हैं, एक्सेल का यूज़ करना है और पूरा का पूरा कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम है basically. So computer based exam से आप जितना रूबरू हो जाएंगे, आप जितनी उससे अपनी जान पहचान बढ़ा लेंगे उतना अच्छा है, राइट। तो आप कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम से अपनी जान पहचान कैसे बढ़ाएंगे? प्रैक्टिस प्लेटफॉर्म पे जाके आप लोगों ने क्या करना है, मॉक ड्रिल करनी है। What is mock drill? Mock drill basically आपको पता है फायर ड्रिल होती है, बड़े बड़े हॉस्पिटल्स में, बिल्डिंग्स में, होटल्स में फायर ड्रिल कराई जाती है। एकदम से जो है शोर मचा देंगे, आग लग गई, आग लगी नहीं होती, वो ड्रिल होती है। और सब अपनी अपनी पोजीशन ले लेते हैं कि आग लगने के केस में हम लोग क्या क्या करेंगे। और वो ड्रिल इसलिए होती है, अगर आपने मूवी देखी है टैंगो चार्ली, तो टैंगो चार्ली में अजय देवगन बॉबी देओल को भाई साहब मॉक ड्रिल करवाता रहता है कि ये ब्रिज बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ब्रिज हम छोड़ेंगे नहीं किसी भी हाल में। और रोज मॉक ड्रिल करते हैं ऐसे कि जैसे भाई साहब आतंकवादी जो है वो आ गए, राइट। तो वो रोज ऐसे प्रैक्टिस करते हैं कि भाई साहब आतंकवादी जो है वो आ गए। Just think over it, Tango Charlie देख लीजिएगा एक बार। So mock drill is important. Mock drill करिए, ज़्यादा से ज़्यादा मॉक ड्रिल करिए, ज़्यादा से ज़्यादा मॉक ड्रिल करिए। Is that clear? Come on, come on. तो जितनी मॉक ड्रिल आप करेंगे उतना अच्छा है। और इसी के लिए do as much practice as you can. Questions की प्रैक्टिस प्लेटफॉर्म पे जाके आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस प्लेटफॉर्म पे जाके आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे वो उतना आपके लिए सही रहेगा, वो उतना आपके लिए जो है वो, वो उतना जो है आप लोगों के लिए बढ़िया रहेगा। ओके, एंड फाइनली एक बात आपको और बता दूं कि आपको अपनी कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी पे ध्यान देना चाहिए कि आपको कंप्यूटर की नॉलेज कितनी है, आप कंप्यूटर को कितना चलाने में सहज महसूस करते हैं, आसान महसूस करते हैं, कितनी आसानी से जो है आप कंप्यूटर को ऑपरेट कर पाते हैं।
इस पे आपने ज़रूर ध्यान देना है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कई बच्चे बिल्कुल भी प्रिपेयर नहीं होते, वो शायद फर्स्ट टाइम कंप्यूटर को इस लेवल पे यूज़ कर रहे होते हैं और अपने exams देने चले जाते हैं, वहाँ पे सर दिक्कत है। तो आप लोग पहले से कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी अपनी बढ़ाइए, प्रैक्टिस प्लेटफॉर्म पे जाके सारी चीज़ों की एक बार प्रैक्टिस करके जाइए। ओके, अगर आप सारी चीज़ों की एक बार प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो फिर एक समय, एक समझ लीजिए कि आप एग्जाम में मॉक टेस्ट देने जा रहे हैं, एग्जाम में आप मॉक ड्रिल करने जा रहे हैं, which will cost you a lot of amount, which will cost you a lot of time, which will cost you your mental peace, right. So please ऐसा मत कीजिए, अपनी कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी बढ़ा के जाइए। सो हम कुछ स्पेशल सेशंस करेंगे कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी के ऊपर, वो आप लोगों के साथ भी हम लोग शेयर करने की कोशिश करेंगे। जो Learn91 के स्टूडेंट हैं उनके साथ बहुत जल्दी हम लोग जो है इस पर सेशन करने वाले हैं, राइट। चलिए अब कितने exams दें, ये एक बड़ा क्वेश्चन है सर, कितने exams दें हम लोग ACCA में? तो सुनिए, मैं चाहूँगा कि आप भाई one exam at a time दें, आप one exam at a time दें, that's it. एक पेपर एक बार में, ज़्यादा भागने की ज़रूरत नहीं है। सर मैं तो सर सी एस आया हूँ, सर मैं तो चीर फाड़ मचा दूंगा, नहीं बेटा नहीं, नहीं प्लीज़ नहीं, one exam at a time दीजिए। ये कोर्स ही इतना अच्छा है ना कि आपको फ्लेक्सिबिलिटी दी जा रही है, और साथ साथ जॉब करने की कोशिश कीजिए, साथ साथ जॉब पकड़ने की कोशिश कीजिए अगर आप स्किल लेवल पे हैं। So it is okay to give one exam at a time, don't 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 rush, okay. And then एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने देखा कि सर मैंने पीएम दिया था, मैं फेल हो गया और मैं अब दूसरे एग्जाम की प्रिपरेशन मीन वाइल में शुरू कर चुका था, मान लेते हैं एफएम की दिसंबर में देने के लिए, तो मैं क्या करूं, मैं कहाँ जाऊं? तो मैं आप लोगों से बोलना चाहूँगा कि अगर आप ऐसी कंडीशन में हैं तो आप चेक कीजिए, आप चेक कीजिए कि आपकी प्रिपरेशन कितनी है, किसकी, एफएम की। आपकी एफएम की प्रिपरेशन पूरी हो गई है, आपकी एफएम की प्रिपरेशन अभी स्टार्ट हुई है, आपकी पीएम की प्रिपरेशन कितनी थी पहले, क्या आपने पीएम का एग्जाम सिर्फ मस्ती में दे दिया था, बॉर्डर लाइन पे फेल हुए हो या भाई साहब बहुत भयंकर तरीके से फेल हुए हो। तो अब इसको ज़रा हम सॉर्ट करते हैं। अगर आपके, ध्यान सुनिएगा, अगर आपकी, अगर आपकी एफएम की प्रिपरेशन की बात करता हूं मैं, एफएम की प्रिपरेशन की बात करता हूं मैं, वो आपकी हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो चुकी है, यानी कि आपने पेपर देने के बाद एफएम पे पूरा ध्यान लगाया और एफएम की प्रिपरेशन हंड्रेड परसेंट कंप्लीट कर लीजिए। प्लीज़ भूल जाइए पीएम को, सिर्फ एफएम पे फोकस रखिए और एफएम का पेपर दीजिए दिसंबर में। पेपर देने के तुरंत बाद फिर से पीएम को पकड़ लेंगे तुरंत बाद, लेकिन अभी के लिए प्लीज़ भूल जाइए किसको, कम ऑन किसको, जल्दी बताइए। अभी के लिए प्लीज़ भूल जाइए पीएम को। दूसरे केस में आते हैं कि साहब पीएम की प्रिपरेशन मेरी पूरी थी, एफएम की प्रिपरेशन जो है वो मेरी अभी पाँच दस परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट ही हुई है। पीएम में मैं बहुत बॉर्डर लाइन केस पे हूँ, तो मैं बोलूँगा एफएम को भूल जाइए और अपना जो पुराना पेपर है जिसमें भी आप फेल हो गए हैं उस पेपर पे फोकस कीजिए। हाँ जी, एफएम को भूल जाइए और आपका जो पुराना पेपर है जिसमें आप फेल हो गए हैं उस पेपर पे फोकस कीजिए और तोड़ फोड़ मचा दीजिए।
Hello, is that clear? तो ये आपको डिसाइड करना पड़ेगा बैठ के कि आपकी जो पेपर में आप फेल हुए उसमें कैसी प्रिपरेशन थी, आप जो पेपर अभी दिसंबर के लिए तैयार कर रहे थे उसमें कितनी आपकी प्रिपरेशन है, राइट। तो इस पर आप लोग डिसीजन लीजिए और आगे चलिए, कोई दूर तक घबराने की बात नहीं है। सर मैं एक्स सब्जेक्ट में फेल हुआ, मैं वाई सब्जेक्ट में फेल हुआ, प्लीज़ हेल्प मी कि हम ये सब्जेक्ट कैसे प्रिपेयर करें। So don't worry at all, subject specific guidance हम लोग आपके लिए बहुत जल्दी जो है वो लेके आएंगे, राइट। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको एक उम्मीद मिली होगी। उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो से ये समझे होंगे कि कहाँ पे गलती रही और कैसे जो है आपने सुधारना है। देखो भाई, एक बहुत ही ज़बरदस्त कोर्स है ACCA। अगर आप लोग क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करके जाएँ, कॉन्सेप्ट समझ के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करके जाएँ, आप पास हो रहे हो, पक्की बात है, पक्की बात है, आप पास हो रहे हो। अगर आप ये भी नहीं कर पा रहे हो बेटा, तो आप मैं आप ACCA छोड़ दीजिए, आप कोई भी कोर्स पकड़ लीजिए, आप जीवन में कोई भी काम पकड़ लीजिए, आप नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अगर आपको जो बेसिक है आप वो ही नहीं कर रहे हो, राइट। तो बेसिक यही है कि आप क्वेश्चंस सबसे पहले कॉन्सेप्ट समझिए अपने टीचर्स के थ्रू, वीडियोस के थ्रू, क्लासेस के थ्रू क्वेश्चंस करिए और देखिए फिर कैसे आप लोग धूम मचाते हैं, राइट। चलिए, और Learn91 dot com पे ज़रूर विजिट करिएगा अगर नॉलेज लेवल और स्किल लेवल की आप लोग क्लासेस लेना चाहते हैं अफोर्डेबल प्राइसेस पे। हम बहुत कुछ चीज़ें सुधार रहे हैं, इंप्रूव कर रहे हैं, हम खुद सीख रहे हैं और आप लोगों को सिखाने की कोशिश भी कर रहे हैं बहुत सारी चीज़ें। अब जैसे कि ये कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी में हम लोग एक अलग से एक कोर्स बनाने की कोशिश करेंगे जिससे आप लोगों को हेल्प मिल सके। लाइव सेशंस लेने की कोशिश कर रहे हैं ताकि आप लोगों को हेल्प मिल सके, right. And we are trying कि हमें भी जो है ACCA की एक एक चीज़ ऐसी पता चल जाए कि हम आप लोगों को पास कराएं, आप लोगों को उस पार पहुंचाएं, आप लोगों को हेल्प कर पाएं कि आप लोग अपना इंटरनेशनल करियर जो है वो बना पाएं, right guys. So don't worry at all. एक छोटी सी बात आपसे और कि भाई अगर आप लोग जॉब के साथ पढ़ रहे हैं तो चिंता मत कीजिए, उसके लिए भी मैं आप लोगों के लिए जो है एक गाइडेंस वीडियो बना दूंगा। आपको जो भी प्रॉब्लम हो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर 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 बताएं कि ये प्रॉब्लम हम लोग फेस कर रहे हैं, ताकि हम लोग उसका सॉल्यूशन आप तक ले पाएँ, लेके आ पाएँ, right guys. With this note, thank you very much, stay connected, stay है, जय हिंद। और हाँ मित्रों, सीखते रहें क्योंकि सीखना शुरू तो जीतना शुरू। Bye bye and God bless you.